देखे, हम पढ़ रहेते पार्ट पस्ट सुवासितानी, कल हमने न स्लोकों में से चार तक स्लोक कद्यन किया, आज हम आगे पढ़ेंगे, देखे, कल पहले हमने जो पढ़ा था उसके बारे में पटापट से रिवाइस कर लेते हैं, देखे, पहले पढ़ा था जो गुन होते ह के पास ही होते हैं, अगर वे गुन, निरगुन व्यक्ति के पास पहुंच जाते हैं, गुन हीन व्यक्ति के पास पहुंच जाते हैं, तो वे गुन क्या बन जाते हैं, दोस बन जाते हैं, जिस प्रकार से नदियां प्रारम में उत्पंज होती हैं, तो उसका जल कैसा होता है यदि वही जल समुद्रों में जाकर पहुंच जाता है तो वो समुद्र के साथ साथ मिलकर कैसा हो जाता है खारा हो जाता है इनकी ने पीने योग्य हो जाता है दूसरा स्लोग पढ़ाता है, साइपते संगीत, कलासे, पीहीन, जो मनुश्य होते हैं, वो साख्षत पसु की समान होते हैं, जिनके क्या नहीं है, सिंग और पूँच नहीं है, अगर वही मनुश्य इस संसार में, ये तो पसु का बड़ा सोभात गया है, कि वे मनुश्य इस स और शाल के चुगल खोर है, वुतनान स्था ओंका ρामनस्त हो जाता है, ये पाथ सबस्य नहीं प्राइब ड़ाता है, व मतृतन दूसरे संसार आश्रित होते हैं, उनका चैसे साथ धृतल्यों को समान होदा स्भीश्छत deze पर चृत्ति शाया क बड़ाती दन अर्यति पक्ड होता है कि दोर्जन व्यक्तियों के कट्ट बच्णों को सुनकर भी हमेसा अच्छे बच्णों का ही स्रदन करते हैं अब आगे देखिए इस जो पांच नंबर का जो स्रोक है इसमें बताये गया है आपका ब्रक्ष की परोग कर वरू मही रूहा मतलब होता है ब्रक्ष क्या होत ब्रक्ष कैसे परोग कार होते हैं हम सभी के लिए देखिए पुष्वयानी क्या होता है फूल क्या होता है फूल पत्र मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों पत्ति क्या होता है फल मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों फल छाया मतलब क्या होती है देखिए प्रक्षों से धन्या धन्यहे मरव ब्रक्ष ये सा मिमिख्यों मियातनी यारतिन आर्थन सब सब्सक्राइब को चाहने वालों को देख को आपकुछ द्न्यहें को देखे Об rightly ब्रक्षों खल चाहीं diesem हासर चाल और लगड़ी कि इनसे इस भूद्छ को क्या नहीं करते हैं यह तो है स्वाव है ठाब कारेक्षा्ण करता है ऑई कशों है बछिभा नहीं देवं अलामवते देखेंने एल्टी जो व्यक्ते पुर्शाइब पुर्शाइब नहीं करें तरह हुआ अलमवते क्वां मतलब क्या होता है परिश्रम क्या होता है परिश्रम या पुर्षाथ को छोड़ करकि लिए पुरुषाथ को च्छोड़ करके देवब ब्यक्ति अपने भग्य पर आश्रित हो जाते हैं देव्ड भाग्य पर आश्रित हो जाते हैं प्रशाद सिंगबत सेर की भाती कैसे सेर की बाती जिस परकार से सिंघ धौर जोत overl Only युदारिके युदाज Präsident युद्ले युदी जोनीसिас विअमें आगे बढ़ाता है कि अनुब्तिने में की बेंटे युदा मोधी ठिए आधे। कोई उनके सिर पर क्या के बैढ़ जब दे हैं कोई। उसी फिरकार से मनुष्य । अपने कर्म को छोड़ करके अपने भागे के ऊपर आश्रित हो जाते हैं। वो नरजीव की भाती हो जाते हैं। जैसे सिंग। इसा बाखता है। बहुत पराक्रम होता है। लेकिन उसको मूर्ती में बढ़ चाहिए बना दिया है निर्जीव बना दिया है तो उसके स्वें पर क्या बैड़ते हैं कोई बैड़ते हैं वो निर्जीव यह स्लिए कुछ नहीं करता है इसी प्रकाल से मनुषय कैसा हो जाता है अपने भागे को छोड़ करूद अपने विपदाम आदावेव प्रतिक्रिया इसमें यह बताया गया है चिंतिनिया जो हमारे विपदाम यानि होता है विपत्ती विपत्ती चिंतिनिया नि सोच लेना विपत्तियों को दूर करने का विचार कर लेते हैं वही व्यक्ती कैसे होते हैं अच्छे होते हैं यानि कि इसमें ये बताया गया है कि हमारे सामने विपत्ति आने से पहले ही हमें क्या कर लेना चाहिए उनके वारे में विचार कर लेना चाहिए ने कूप खनम युक्तम प्रदिप्ते वहिना ग्रह देखिए इस उधारन के माध्यम से बताया गया है कि प्रदिप्त यानि वह हुआ खूदने से क्या याद्र विचार करने के ने संजिल order मैं ढूदी आग पार्लि में कोई ठीक प्रबूर करने हैं भी इसमें ब्रक्ष की प्रगारिता के बारे में बताई गया है इसमें कहाँ व्यक्ष हमें फूल, पत्ते, फल, जड़, छाल, लकड़ी आधी देते हैं विना कोई स्वारत के एक हमें हमारी अवश्वत्ता आं को पूर्ती करते हैं व्यक्ष Yum.ी अनले तो मंजय कहाई है ब्रक्षों की तरह परोपकारी होना चाहिए अच्छा ब्यवार करना चाहिए अच्छा बोलना चाहिए भी हाय परुशम देखिए ब्यक्ति अपने पुशात अपनी परिश्रम को छोड़ कर अश्रेत अच्छत को इसको सभी हो जाता है ब्यक्ति अपने को अब एक पाल चाहिए गोड़ें पर आ के बैठाने पर को कोई को पता है कि वो निर्जी हो कर वेटा इसलिए ठीक है अगर वो सजी होता सिंग तो उसके उपर नहीं बैठते हैं अगर मनुष्य बहनती होता तो उसको भागे पर आश्रित होना नहीं पड़ता वो अपना भागे खुद बना लेता अब देखे सेवन नंबर का चिंतनिय से कोई लाब नहीं है देखें इसके मात्यम से इसको बताया गया है कल हम इसकी एक्सर्चाइज की बारे में अद्दिन करेंगे